Hello everyone, good morning to all of you. हमने कल क्लास कॉन्ड्रिक्थाइज की थी जिसमें कार्टिलेजिनस फिशेज का हमने किया था। आज हमने उसी की नेक्स्ट क्लास करनी है, पाइसिस की नेक्स्ट क्लास जो है हमारे पास osteichthyes. ठीक है, अब जो osteichthyes है आपको पता है हमारी बोन्स की स्टडी को क्या बोलते हैं, ऑस्टियोलॉजी। तो इक्थाइज का मतलब होता है फिशेज, तो ऑस्टियो का मतलब क्या होता है, बोन्स। तो ये हमारे पास वो फिशेज हैं जिनका एंडोस्केलेटन किसका बना हुआ है, बोन्स का बना हुआ है, या फिर इनको हम बोनी फिशेज बोलते हैं। ठीक है, और ये वो फिशेज हैं जो हम डेली लाइफ में कंज्यूम करते हैं, जो हम खाते हैं, ये फिशेज बोनी फिशेज ही होती हैं वो हमारे पास। ठीक है, आपको पता है कि जो हम फिशेज़ खाते हैं, हम अपने ये जो हमारे आसपास जो रिवर्स वगैरह होते हैं, पॉन्ड लेक वगैरह जो हैं, वहाँ से हम इनको कैप्चर करते हैं। तो इसका मतलब ये फ्रेश वाटर में भी रहती हैं, मेरीन वाटर में भी रहती हैं और ब्रैकिश वाटर में भी रहती हैं। ठीक है, ब्रैकिश वाटर मैंने बताया था ना, साल्ट और फ्रेश वाटर का जहाँ पे मिक्सिंग होती है। तो इनका हैबिटेट जो है तीनों तरह के अक्वेटिक हैबिटेट में ये हमें देखने को मिलती हैं। उसके बाद जॉड वर्टिब्रेट हैं, ये तो बहुत कॉमन सा पॉइंट हो गया कि इनमें जॉज प्रेजेंट होते हैं, तो ग्नेथोस्टोम्स में आ रहे हैं, तो ग्नेथोस्टोम्स का मतलब ही वो क्या है, जॉज आर प्रेजेंट. ठीक है, और जो ये osteichthyes है पूरे वर्टिब्रेटा की लार्जेस्ट क्लास इंक्लूड की जाती है। ठीक है, लार्जेस्ट क्लास किसके बेसिस पे, on the basis of presence of species. इसमें इतनी ज़्यादा डाइवर्स वैरायटी है, इसलिए लार्जेस्ट क्लास ऑफ वर्टिब्रेट इसको इंक्लूड किया जाता है। ठीक है, मेरीन वाटर में भी रहती है, फ्रेश वाटर में भी रहती है, ब्रैकिश वाटर में भी रहती हैं। अब आपको जो चीज़ याद रखनी है, आपने याद रखनी है ये पेडियोसाइप्रिस, ये क्या है हमारे पास, स्मॉलेस्ट फिश भी बोलते हैं और इसको स्मॉलेस्ट वर्टिब्रेट भी बोलते हैं, और इसका साइज जस्ट एट मिलीमीटर तक है। ठीक है, स्मॉलेस्ट फिश या स्मॉलेस्ट वर्टिब्रेट पेडियोसाइप्रिस। उसी के बाद हैवीएस्ट बोनी फिश हमारे पास कौन सी है, मोला मोला। ठीक है, इसको भी आपने याद रखना है, हैवीएस्ट बोनी फिश मोला मोला। ठीक है, और जो हमारे पास osteichthyes का एंडोस्केलेटन मतलब जो अंदर का बॉडी का ढांचा बना होता है, किसका, बोन्स का बना होता है। इनमें फिन्स जो हैं पेयर्ड भी होते हैं, मीडियन भी होते हैं। ठीक है, पेयर्ड और मीडियन फिन्स होते हैं। जैसे ये डायग्राम है, ये देख लो कौन कौन से पेयर्ड, ये वाला पेयर्ड फिन में आता है पेक्टोरल फिन, पेल्विक फिन किसमें आता है, पेयर्ड में आता है। ये जो है इनको हम मीडियन या फिर अनपेयर्ड फिन मानते हैं। ठीक है, अब फिर आते हैं इस पर, टेल इनकी क्या होती है, होमोसर्काल। अब ये होमोसर्काल और हेटेरोसर्काल क्या चीज़ है, ये देखो मैंने जैसे डायग्राम बनाई है, ये दोनों टेल फिन जो हैं अगर उन दोनों की लोब्स बिल्कुल इक्वल हों उसको हम क्या बोले, होमोसर्काल। अगर एक लोब बड़ी हो जाए दूसरी लोब छोटी हो जाए तो इसको, इस टेल फिन को हम क्या बोलते हैं, हेटेरोसर्काल। ठीक है, होमोसर्काल और हेटेरोसर्काल टेल फिन के बेसिस पे। उसके बाद इन फिशेज में स्विम ब्लैडर या एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है। अब ये स्विम ब्लैडर या एयर ब्लैडर क्या है, मतलब इन फिशेज की बॉडी के अंदर एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर एयर स्टोर होती है। और ये स्विम ब्लैडर या एयर ब्लैडर एक तो गैसियस एक्सचेंज में रोल प्ले करता है, उसके साथ साथ बायोन्सी को मेंटेन करता है। अब बायोन्सी क्या होता है पता है आपको, बायोन्सी होता है इक्विलिब्रियम मेंटेन करना। ठीक है, पानी में वो स्विम कर रहे हैं तो एक प्रॉपर इक्विलिब्रियम मेंटेन करके रखता है स्विम ब्लैडर, मतलब उनको ना तो डूबने देता है ठीक है, पूरा पानी में डूबने नहीं देता, सिंक नहीं करने देता। और जब वो मूवमेंट करती हैं, स्विम करती हैं, तो भी एक इक्विलिब्रियम मेंटेन होता है, डगमगाती नहीं है बॉडी। ठीक है, तो बॉयंसी का काम करता है स्विम ब्लैडर। मैंने कल बताया था जो हमारे पास कार्टिलेजिनस फिशेज हैं उनमें स्विम ब्लैडर एब्सेंट होता है, इसीलिए उनको बहुत फास्ट मूवमेंट करनी पड़ती है। आप एक शार्क की मूवमेंट देख लो या फिर अपने अपने सराउंडिंग में कोई रिवर में अगर फिशेज की मूवमेंट देखी होगी, बड़ी आराम आराम मस्त मस्त चलती हैं जो हमारे सराउंडिंग रिवर्स में होती हैं। लेकिन शार्क को अगर देखें तो बहुत फास्ट मूवमेंट करती है। फास्ट मूवमेंट क्यों करती है? क्योंकि उसमें स्विम ब्लैडर एबसेंट होता है, उसको अपनी बॉडी का इक्विलिब्रियम भी मेंटेन करना होता है, सिंकिंग को भी प्रिवेंट करना होता है। ठीक है, माउथ की बात करें तो इनका टर्मिनल होता है। अभी मैं आगे डायग्राम पे बताऊंगी। टर्मिनल का मतलब कि जो एक बॉडी का एंड है उस पर एक माउथ होगा, ठीक है, एक ही माउथ होगा ऑब्वियसली, ठीक है। और उसके बाद four pair of gills present हैं रेस्पिरेशन के लिए। गिल्स हैं और कितने हैं? फोर पेयर। फोर पेयर मतलब बॉडी की साइड एक साइड एक चार आ जाएंगे, दूसरी साइड चार आ जाएंगे, और टोटल आठ है, फोर पेयर ऑफ गिल्स। अब वो जो गिल्स हैं, कल जो हमने किए थे शार्क में, मैंने इस तरह आपको ये गिल स्लिट्स पूरी बॉडी में सामने दिख रही थी, लेकिन इनमें नहीं दिखती हैं। इनमें एक फ्लैप लाइक स्किन से कवर्ड रहता है और उस फ्लैप ऑफ स्किन को हम क्या बोलते हैं? ओपरक्यूलम। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये आपको ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि कौन सी फिशेज में ओपरक्यूलम प्रेजेंट होता है, कौन सी फिशेज में ओपरक्यूलम एब्सेंट होता है। तो बोनी फिशेज में ओपरक्यूलम प्रेजेंट है और जो हमारे पास कार्टिलेजनस है उनमें ओपरक्यूलम एब्सेंट होता है। ठीक है, ये देखो, ये डायग्राम है फिश की, बोनी फिश की डायग्राम है हमारे पास। ठीक है, अब इसमें ये हम देखते हैं, ये देखो, ये आपको ओपरक्यूलम दिख रहा है, कोई भी गिल्स नंगे नहीं दिख रहे। आगे मैं दूसरी वाली डायग्राम भी बताऊंगी जिसमें कार्टिलेजिनस फिश भी है। तो ये जो पोर्शन है फ्लैप ऑफ स्किन, इसको ओपरक्यूलम बोलते हैं। माउथ देखो टर्मिनल पोजीशन पे है, ठीक है। फिन्स देखो, ये देखो होमोसर्कल, दोनों टेल की जो लोब्स हैं बिल्कुल इक्वल साइज की हैं, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? होमोसर्कल। ठीक है, एक और मैंने रखी है, ये देखो, अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे देखो ये टेल फिन और ये टेल फिन, ठीक है, दोनों में आपको डिफरेंस दिख रहा होगा। ये जो है इक्वल लोब्स हैं, ये अनइक्वल लोब्स हैं, ठीक है। ये हमारे पास शार्क है, ये हमारे पास बोनी फिश है, ये हमारे पास साइक्लोस्टोम्स हैं, ठीक है। साइक्लोस्टोम्स जो पहले वाली क्लास थी साइक्लोस्टोम्स की, देख लो ये, ठीक है। अगर हम बात करें इसका माउथ देखो टर्मिनल है, इसका माउथ वेंट्रल पोजीशन पे है, इसका माउथ तो है ही सर्कुलर। एक मैंने डिफरेंस बताने के लिए आपको ये रखी है, डायग्राम्स तीनों की रखी हुई है, ठीक है। हटीरो सरका, होमोसर्कल, heterocercal, mouth ventral location, mouth terminal position. उसके बाद इसमें ये देखो, ये इस ये यहाँ पे ये जो ब्लैक ब्लैक लाइन से दिख रही हैं, ये गिल गिल स्लिट्स हैं, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है, इसमें ये देखो कवर बना हुआ है, ठीक है। ये डिफरेंस आपको याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास कुछ एक ऐसी फिशेज होती हैं, लंग फिशेज जिनको हम पर्टिकुलरली बोलते हैं, वो क्या करती हैं, लंग से रिस्पायर करती हैं। मोस्टली आपने सुना होगा फिशेज में गिल्स ही होते हैं, लेकिन लंग फिशेज हैं उन वो लंग से रिस्पायर करती हैं। लंग फिशेज की अगर मैं बात करूँ ना, लंग फिश हमारे पास तीन कैटेगरी की हैं। एक हमारे पास अमेरिकन है, एक अफ्रीकन है, एक साउथ अमेरिकन है, ठीक है। इंडिया में नहीं रहती हैं वो, इन तीन रीजन्स में रहती हैं, लंग फिशेज हैं हमारे पास, ठीक है।
अब जो इनकी स्किन है वो कवर्ड रहती है तीन तरह के स्केल से। स्केल्स का कल भी मुझे भूल गया था बताना। कार्टिलेजनस फिशेज में प्लिकॉइड स्केल्स होते हैं। ये चीज़ आपको याद ज़रूर रखनी है क्योंकि ये नीट में क्वेश्चन मैंने पहले भी देखा है कि प्लिकॉइड स्केल्स किसमें प्रेजेंट होते हैं, तो आपने याद रखने प्लिकॉइड स्केल्स किसमें, कार्टिलेजनस फिशेज में। और अगर हम ये तीन ऑप्शंस आ जाएँगे आपके पास, टीनॉइड, गिनॉइड है, साइक्लॉइड है और टीनॉइड है, ये बोनी फिशेज में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। टोटल हमारे पास चार तरह के स्केल होते हैं। प्लिकॉइड स्केल किसमें होंगे हमारे पास, कार्टिलेजनस फिशेज में। ये चीज़ आप प्लेकॉइड का ही याद रखो, बाकी ये तीन याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्लेकॉइड एक, एक अलग टाइप की स्केल है जो सिर्फ कार्टिलेजनस में है, तो इनमें जो है गिनॉइड भी है, साइक्लॉइड भी है और टीनॉइड भी है, ठीक है। उसके बाद ये हमारे पास पाइकिलोथर्म से मतलब इनका बॉडी टेम्परेचर जो है इन्वायरमेंटल टेम्परेचर के साथ चेंज होता रहता है। कुछ एक फिशेज जैसे टोना और स्वॉर्ड फिश जो है ये एंडोथर्मी मेंटेन करके रखती है, मतलब अपनी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करके रखती हैं। बाकी ओवरऑल अगर हम बोनी फिशेज की बात करें पाइकिलोथर्म से। उसके बाद टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल, लेकिन लंग फिशेज में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, टू ऑरिकल्स होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है, ठीक है। ये जो एक्सेप्शनल केसेज है ना, ये आपको अच्छे से याद रखने हैं। नॉर्मली क्या है, टू चैम्बर्ड हार्ट, एक ऑरिकल एक वेंट्रिकल, ठीक है। लेकिन लंग फिशेज में थ्री चैम्बर्ड हार्ट हो जाएगा, टू ऑरिकल्स वन वेंट्रिकल, ठीक है। उसके बाद नर्वस सिस्टम की बात करें, ब्रेन भी डेवलप है और स्पाइनल कॉर्ड भी डेवलप है। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों क्या है इनमें डेवलप हैं, लेकिन ब्रेन में ऑल्फैक्टरी लोब्स डेवलप है और सेरिबलम, सेरिबलम जो बॉडी का बैलेंस बना के रखता है, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड में ten pair of cranial nerves है सिर्फ, ठीक है। उसके बाद लेटरल लाइन, जैसे मैंने कल भी बताया था, लेटरल लाइन एक्ट करती है एज अ सेंस ऑर्गन, इनमें भी वही काम होगा इसका लेटरल लाइन का, ठीक है, एक्ट करेगी एज अ सेंस ऑर्गन। कोलाइका इनमें एब्सेंट होता है। कोलाइका अगर आपको याद हो, मैंने एक दिन बताया था, कोलाइका एक कॉमन चैम्बर जिसमें यूरिन की भी ओपनिंग होती है, जिसमें जेनाइटल, जेनाइटिला की भी ओपनिंग होती है, मतलब रिप्रोडक्टिव ओपनिंग्स भी होती हैं, और कोलाइका फिर बाहर आउटसाइड the body जो है ओपन होता है, इसको बोलते हैं कोलाइका। लेकिन इनमें कोलाइका क्या है, एब्सेंट है। इनमें जेनाइटल ओपनिंग अलग है, एनल ओपनिंग अलग है, ठीक है, दो अलग अलग ओपनिंग्स हैं। उसके बाद ये हमारे पास क्या होते हैं, अमोनोटेलिक। अमोनोटेलिक का मतलब क्या है, इनका एक्सक्रीटरी वेस्ट अमोनिया होता है। कल मैंने शार्क की एक्सेप्शन बताई थी कि उनका एक्सक्रीटरी वेस्ट यूरिया हो सकता है ऑस्मो रेगुलेशन को मेंटेन करने के लिए, बट इनमें ऐसा कुछ नहीं है, इनका एक्सक्रीटरी वेस्ट अमोनिया होता है, इसलिए हम इनको अमोनोटेलिक बोलते हैं। इनमें किडनीज जो है मीजोनेफ्रिक किडनीज प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। देखो किडनीज मीजोनेफ्रिक का मतलब क्या हो गया, किडनीज जब बनना शुरू हुई थी, सबसे पहले प्रोनेफ्रिक किडनी बनी, देन उसके बाद मीजो बनी, देन उसके बाद मेटा बनी। इन तीनों में से ये हाईली एडवांस्ड है, ये प्रिमिटिव है, ये जो है मिड वाली में आती है। तो इनमें कौन सी है, मीजोनेफ्रिक है, मतलब मीडिया मिड वाली जो किडनीज हैं वो प्रेजेंट है। उसके बाद सेक्सेस तो सेपरेट हैं, मतलब अलग अलग मेल और फीमेल हैं, लेकिन कुछ एक इंडिविजुअल्स हर्मोफ्रोडाइट है। हर्मोफ्रोडाइट का मतलब सेम सेक्स, एक ही इंडिविजुअल में दोनों सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट है। उसके बाद ओविपेरस है, मेनली जो है ओविपेरस है, मतलब एग ले करती हैं। फर्टिलाइजेशन इनकी एक्सटर्नल भी हो सकती है, इंटरनल भी हो सकती है, मोस्टली जो है एक्सटर्नल होती है। डेवलपमेंट जो है इनकी डायरेक्ट होती है, ठीक है। तो ये इसके कुछ एक करेक्टरिस्टिक फीचर हैं osteichthyes के। हमारे पास पाइसेस जो है वो कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम नेक्स्ट जो है एम्फीबियन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ तक जो मैंने करवाया इसके अलग से एमसीक्यूज डालूंगी और वो अपने हिसाब से आप पढ़ लेना। और मैं आपको एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगी, आप नीट को ही पॉइंट माइंड में रख के चलो, नीट के अकॉर्डिंगली पढ़ो। कम से कम आपको जोलॉजी के पूरे फुल मार्क्स आने चाहिए। जितने भी क्वेश्चंस आए आपको 20, 25, 30 जितने भी आए आपको वो छूटना नहीं चाहिए, इस तरह से पढ़ो। और मैंने पूरे पेपर देखे हुए हैं, जो भी पेपर आते हैं मैं देखती रहती हूँ, तो मुझे पता है किस सीक्वेंस में पूछे जाते हैं। मैं आपको बैक पेपर के क्वेश्चंस भी आपको रिपीट करवाऊंगी, ठीक है। तो आज हम यही रखते हैं। Thank you so much.